सब्सक्राइब करें कि आपकी ग्यों की बालिया निकल नहीं निकल चुकी है तो इसके बारे में बात करें कि ग्यों की बालिया निकलते समय कौन से और ब्रकों का प्रियोग करना चाहिए कौन से इस्प्रेय का प्रियोग करना चाहिए और कौन से इस्प्रेय का प्रियोग नह कि जो हमारी ग्यों की बालिया निकल लोती उस सवर पर काफी गलती करते कि जिस खाद का प्रियोग नहीं करना चाहिए तो इस वीडियो में आपको संपूर जान करने मिलेगी कि जो हमारी ग्यों की बालिया निकल नहीं जिससे जो हमारी पैदावार है वो अच्छी निकल करके आए तो इसके लिए इस वीडियो का पूरा आंते जो देगी है तभी आप एक सही और एक सटी जनकर ही लिपाएंगे आएगा हम सुरू करते कि संपूर कि जो हमारी ग्यों की बालिया निकल नहीं होती हैं कहीं कहीं पर पीला हलका पीला दिखाई दे रहा है तम आपको द्यायर रखना एक कि सब्सक्राइब करें कि इस सही पर आपको यूरिया के प्रीयोग नहीं चाहिए क्योंकि यूरिया का प्रियोग करने से बेस्टेटिव ग्रोथ पर काफी एदा असर पड़ता है हमारा जो ग्यहों की जो अब देख रहे हैं इसकी जो बढ़ बार नीचे की ज्यादा बढ़ जाएगी और जो बालिया आएंगी वह बालिया टाइम से पहले निकल है तो कि अपको यूरिया का पिर बिल्कुल नहीं करना की आपको लग रहें कि आपके खेत में नाइटोजन की कमी आपको दिखाई दे रहें कि हल्का-ल amongst दिखाई दे नहीं तो आप एक काम कर सकते हैं आप इस परिदारा इसकी पूर्ती कर करना है काफी हमारे किसान में पहले टाप डेसिंग से यूरिया की पूर्थी करती इससे यह हुआ था उनकी ग्यों की फंगस का भी अटेक हो गया था दूसरा उनकी बेच्टेटिव बढ़ गेती जिससे उनकी पैदा वारती वो करें 30% घट करके निकल करके आई तो आपको ऐ किसान में और द्यान रखना है कि हमारे के काफी किसान में इस चीज का भी कफी ज्यादा गलती काते जो मैं आपको बताने वालूं कि जब हमारी कियों की बालेया निकल ने होती तो यह पर यह पीजिया टॉनिक का प्रियो करते तो आपको पहले करना चाहिए इस साहे पर करेंगे तो आपका टाइम और पैसा बिल्कुल बरबाद जाए क्योंकि इस्था में जो ग्रोथ होनाती वह हो चुकी है तो आपको कोई भी एक्स्ट्रा अपना दिमाग नहीं लगाना और कोई भी पीजिया टॉनिक का प्रियों करते हैं तो आपको पैसा और टाइम दोन च करते हैं तो उसका आसर 10-15 दिन के बाद शुरू होता है अगर आप इस सहे पर लाएंगे तो 10-15 दिन के बाद हमारी गयों की बालिया पकने के स्टेज में होगी तो आपको कोई भी फाइदा नहीं मिलेगा आपको प्रियों करना है तो इस सहे पर आप नपके 19-19 का प्रियो कर सकते हैं लेकिन आपको ध्यार रखना है कि आपको फोलियर इस पर द्वारा ही पीडियो करेंगे तब आपको अच्छा जल देखने को मिलेगा इस सहे पर एक चीज का और प्रियो कर सकते है कि आप इस समय पर आप अगर बोरोन का प्रियो करेंगे तब आपको भूती अच यह मेरा खुद का तजर्बा है तो अगर आप इस समय पर बोरोन का प्रियो करेंगे तो आपकी जो ग्योंग की जो बाली आएंगी वह काफी सांदर चमकदा दिखा देंगे और आपकी जो पैदाबार आएगी वह काफी अच्छा रिजल्ट आपको देगी और पैदाबार में सकते हैं आपको बड़ोतरी दिखाई देगी तो आप इस समय पर बोरोन का प्रियों कर सकते हैं एंपके दच चब्वीच चब्यों कर सकते हैं और अगर एक चीज में और पताना चूंग कि अगर आपको गहूं से ज्यादा जरूत भूसे की तब आप एक काम कर सकते हैं आप प्रियों कर सकते हैं कि यूरिया जो होती बेस्टिटिफ ग्रोथ को बढ़ान में काफ़ी जायता करती है और इसकी जो ग्यों जो है आपका टाइम से पहले थोड़ा पक भी जाएगा और आपको जो भुसा है उसका थोड़ा फायदा हो जाएगा आपको तो आपको अगर भु जाधा बढ़ जाता है जिसवेशसे काफी हलकी भी हवा चलती तो गिर जाता है इससे भी आपको हाणिदेखने को मिलेगे तो यह आपको को द्यार रखने किसर्वाइग तो आपको अपनी के वलसे बैहर अच्या पैदावान ले सकते 153-30 के मुकाबले तो किसंवी आसा करता हूँ मैं आपको एक सही और एक सटी जनकरे देपाई अगर वीडियो आपको पसंद आए तो हमारे चल को सब्सक्राइब करें और हमारे वीडियो को जा सदा शेयर करें जिसे हमारे बाते हैं किसंवी तो पहुंसकर वो अपनी ग्यों की फाल से अच्छा पैदावाद ले सके किसंवी अगर आपको कोई सवाल है तो आप में डाक्ली कमेंट करके पूछ सकते हैं आपको सवाल होगा उसका मैं तुरंती जाब देनी को सित करूँगा तो अगली वीडियो मिलते किसंवी न